इस वक्त यूपी के बदाईयों से बड़ी खबर आ रही है, यहाँ पुलीस और बदमाशों के बीच मुटभेड में 60,000 का इनामी बदमाश घायल हो गया, जबकि उसका एक साथ ही चक्मा देकर फरार होने में कामियाब रहा, मुटभेड में एक दारोगा भी घायल हुए कुरव बाईपास के पास गाडियों की चेकिंग के दौरान रोकने पर बाईट सवार दोनों बदमाश पुलीस पर फाइरिंग कर भागने के कोशिश करने लगे, जबाबी कारवाई में गोली लगने से 60,000 का इनामी बदमाश मुवीन दबोचा गया देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें चाहे कोई ब्रेकिंग न्यूज हो या कुरोना वाइरस से जुड़ी कोई भी अपडेट पॉलिटिक्स हो या आपकी जेव से जुड़ी कोई खबर इलेक्शन की कोई न्यूज हो, कोई कॉंट्रोवर्सी हो या फिर कोई वाइरल वीडियो सब कुछ मिलेगा न्यूज 24 पर तो जुड़े रही है हमारे साथ और देखते रही है न्यूज 24